Hello and welcome to CMC Indore. Madhya Pradesh में शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा एक बहुत बेहतरीन योजना शुरू की गई है, जिसके तहत मध्य प्रदेश की जनता को मुफ्त में प्लॉट वितरित किए जा रहे हैं। जी हाँ, इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना और ये योजना मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ जिले से शुरुआत इस योजना की कर दी गई है। इस योजना के तहत यहाँ की जनता यानी मध्य प्रदेश की जनता को मुफ्त में प्लॉट दिया जाएगा ताकि वो अपना घर उस प्लॉट में बना सके। तो इस योजना के बारे में जरा हम देख लेते हैं, इस योजना का खास उद्देश्य क्या है। ग्रामीण क्षेत्रों में जो गरीब परिवार रहते हैं, जो निर्धन परिवार रहते हैं, जिनके पास अपना खुद का घर नहीं है, अपनी खुद की जमीन नहीं है जिस पर वो आवास बनवा सके, उनको निःशुल्क जमीन के साथ अन्य योजनाओं का भी लाभ दिया जा रहा है। मतलब जमीन तो उनको दी ही जा रही है, मुफ्त में प्लॉट तो दिया ही जा रहा है, साथ ही उस प्लॉट पर घर बनवाने के लिए भी जिन स्कीम्स को मध्य प्रदेश में पहले लागू किया जा चुका है उनका भी लाभ उनको मिल रहा है। करीब 10,918 परिवारों को एक सौ उनतीस करोड़ के भूखंड वितरित कर दिए गए हैं। टीकमगढ़ जिले में इसका शुभारंभ कर दिया गया है। योजना के तहत प्रदान किए गए जो प्लॉट हैं उन पर घर के निर्माण के लिए जो ऋण की जरूरत भी उनको पड़ेगी, किसी तरह के लोन की भी जरूरत पड़ेगी तो भी उसके लिए वो भी आसान कर दिया गया है। पीएम आवास योजना के तहत रहने के लिए घर का निर्माण भी वो करवा सकते हैं। ठीक है, तो बहुत कुछ आसान हो जाएगा, साथ ही उनको मुफ्त में प्लॉट भी दिया जा रहा है। तो बहुत ही ज़्यादा ये खुशखबरी है, बहुत बड़ी खुशखबरी ये है। अब इसकी पात्रता देख लेते हैं कि भाई कौन एलिजिबल है इस योजना के तहत फ्री में प्लॉट पाने के लिए। तो देखिए, आवेदक के जो परिवार होंगे उन, उनके पास स्वतंत्र रूप से रहने के लिए अभी कोई भी आवास नहीं होना चाहिए। मतलब अगर जो आवेदन कर रहे हैं इस स्कीम के तहत कि भाई हमको फ्री में प्लॉट चाहिए, तो उनके पास अभी फिलहाल कोई प्लॉट या रहने के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए, तभी वो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। दूसरा है, आवेदक परिवार के पास पाँच एकड़ से कम की भूमि हो। अगर उनके पास जमीन है भी तो पाँच एकड़ से कम की जमीन होनी चाहिए, उससे ज्यादा हुई तो वो नहीं कर सकते यहाँ पर अप्लाई। आवेदक परिवार का कोई भी सदस्य आयकर दाता नहीं होना चाहिए, मतलब कि इनकम टैक्स नहीं भर रहा हो। ठीक है, अगर कोई इनकम टैक्स भरने वाला पर्सन है तो वो इस योजना के तहत लाभ नहीं पा सकता, इसीलिए कोई भी सदस्य आयकर दाता नहीं होना चाहिए। आवेदक का नाम उस ग्राम में जहां वह आवासीय भूखंड चाहता है मतदाता सूची में दर्ज होना चाहिए। मतलब वोटर लिस्ट होता है ना, उस जगह में जहां पर उसको मुफ्त में प्लॉट दिया जा रहा है वहां पर उसका जो नाम है वोटर लिस्ट में शामिल होना चाहिए। आवेदक परिवार का कोई भी सदस्य शासकीय सेवा में नहीं होना चाहिए, मतलब सरकारी नौकरी उस परिवार के किसी भी सदस्य के पास नहीं होनी चाहिए, ये ध्यान में रखना है जब अप्लाई आप करेंगे तब। आवेदक परिवार सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी पीडीएस, पीडीएस की जो सुविधा होती है ना, जिसके तहत राशन दिए जाते हैं, बहुत ही कम पैसों में राशन दिए जाते हैं, उसकी सुविधा प्राप्त करने वाले व्यक्ति को ही ये प्लॉट जो है मुफ्त में दिया जाएगा। पात्रता पर्ची धारित पात्रता पर्ची धारित पर्सन वो होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी है पात्रता, एलिजिबिलिटी यही है कि भाई आपको अगर अप्लाई करना है इस योजना के तहत मुफ्त में प्लॉट पाने के लिए तो ये सारी पात्रता आप ध्यान में रखिए। बहुत ही अच्छी योजना है, फ्री में प्लॉट दिया जा रहा है। जितने भी निर्धन गरीब है, जिनके पास प्लॉट नहीं है, जमीन नहीं है, घर भी नहीं है, तो वो लोग एक जमीन मुफ्त में लेंगे सरकार से, उसके बाद उसमें घर बनवाने के लिए भी सरकार काफी सारी योजनाओं का उनको लाभ देने जा रही है। तो ये था पूरा डिटेल। आई होप आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। किसी भी तरह का डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.